बच्चों चलते हैं पार्ट नमबर शिक्स ट्राइदीच गए और इसमें देखिए मैंने हमेशा कि तरह पहले से दिखा हुआ है आप देख सकते हैं क्या दिखा इस क्वेश्चन में मैं आपको बताता हूं वाट विल बी दे वांस डिजिट ठीक है कि वाश्च डिजिट इन दे स्क्वेर ओफ प्रोविंग नमबर यह जो नीचे नमबर दिये वे हैं इनका अगर हम स्क्वेर निकालते हैं तो उसके वांस पहले स्पर ठीक है वांस डिजिट कितना आएगा ठीक है सबसों बिल्कूल सबसक्ते नमबर बना लेता हूँ नमबर ऑल यहाँ लिए वसբ़ें इस डिजिट कि वान्स डिजिट कि इट स्क्वेर कि ऐसे हैं ठीक है बच्चों यह लिख लेते हैं आप देखिए वन पैलिस पर इसलिए नंबर वन यानि को से मन में नंबर है 1234 आप देखिए बच्चों आपको पूरे नंबर का स्क्वेर निकालने की जूरत नहीं है आप केवल जो लास्ट में वन पैलिस पर डिजिट ए उसका स्क्वेर निकाले तो हमें पता लग जाएगा कि इस नंबर का फूरे नंबर का अगर हम स्क्वेर निकालेंगे तो उसके वन डिजिट पर कौन सा नंबर आएगा ठीक है बच्चों आप देखिए 4 4 4 जा कितना होता 16 होता है 4 x 4 तो कितना होता है 16 तो इसके unit place पर कौन सा digit आ गया 6 आ गया तो आप यहां पर क्या लिखेंगे 6 लिखेंगे ठीक है बच्चों आईए second कर लेते हैं second में है number 26387 और यहां पर देखिए 7 से इसके जो unit palace पर है वो 7 है और इसका 277 जा 49 तो इसके unit palace पर देखिए कौन सा digit आया 9 तो इसमें आएगा 9 ठीक है बच्चों अगर इस number का हम square निकालते हैं तो उसके once palace पर 9 आएगा आए नंबर 3 नंबर 3 में है 52,698 आप देखिए यहां पर यह 8 आ गया अब 8 का अगर हम square निकाले तो 8 x 8 64 तो इहां पर क्या आगया 4 तो इसमें आएगा 4 ठीक है बच्चों मैं ऐसे sign लगा लेता हूं ताकि आपको कोई भी confusion ना रहे ठीक है बच्चों यह वाले है बच्चों यहां पर अगर जीरो को जीरो से multiply करते हैं तो कितना आएगा जीरो ही आता है आएए नंबर 5 पर चलते हैं और 5 पर है टो क्या आएगा ठीक है बच्चों यहां पर अम इसका निकालके दीख रहे हैं आएए 6 पर चलते हैं 6 पर है 9106 ठीक है बच्चों यह है तो आप पूरे नंबर का निकालने के जुरुत नहीं है तो हम शिरफ वन पैलिस का निकालेंगे 6 है तो 6 इंटू 6 होता है 36 तो इसकी वन पहलेश पर कितना आ गया 6 आ गया तो जब हम इस नमबर का स्क्वेर निकालेंगे उस स्क्वेर के वन पहलेश पर आएगा डिजिट 6 तो बच्चों देखिए कितने इजी तरीके से इसे और भी आप नमबर ले सकते हैं प्रैक्टिस कर सकते हैं अलग से कोई भी बुक आप ले सकते हैं परचेज करके उस पर अगर ऐसे कोई भी कुश्चन आते हैं तो आप उस पर प्रैक्टिस कर सकते हैं ठीके बच्चों तो यह था एक छोटा से वीडियो आपको कैसा लगा अच्छा लगा तो इसे जादा से जादा लाइक कीजिए शेयर कीजिए और बच्चो मैं तो ये कहता हूँ कि इसमें से सीख कर आप दूसरे बच्चो को जरूर सिखाएं चलो कदम बढ़ाएं देश को सिख्षित बनाएं मिलते अगले पार्ट में तब तक के लिए धन्यवा हुआ है